सभी बच्चों का स्वागत है दोस्तों कच्छा नौ के यह पेपर है आपका और कच्छा नौ के पेपर में सभी बच्चे ध्यान पूरग पूरा वीडियो देखेंगे पूरा यहाँ पे कोश्चन करने वाले हैं और यहां पर दोस्तो 99 मार्क्स आपके आने वाले हैं रिजल्ट भी आने वाला है तो अचाहिए सोसल साइंस यानी की समाजी बिग्यान का पूरा पेपर सभी लोग अपना उत्तर पुसिकर ले लें और कोश्चन पेपर उसको जो है आपका पेपर उसको सामने रखें और कोश्चन मिलाते चलें और इंसा लिखते चलें चलिए तो पहला प्रस देखिएगा आपके दिया गया है सही भी कल्ब में देखिए पहला प्रस न करक रेखा निनमे से किस राज से होकर गुजरती है तो आपको कहां लिखना मदपदेश राज से होकर गुजरती है पहला मदपदेश लिख लीजे छेथफल की दस्से सबसदीक वन किस राज में पाय जाते हैं तो मिजोरम में पाय जाते हैं चेत फल की डश से और हिटलर इनमे से किस देश को बिसुकास सक्तिसाली देश बनाना चाहता था तो हम बात कर रहे हैं जर्मनी की बात कर रहे हैं लोग तांतिक विरस्था में सासकों को भी पालन करना पड़ता है कानून को पालन करना पड़ता है निन में से कौन से क्रियकला प्रात्मिक छेत में सामिल नहीं है तो परिवहन ठीक है आपके पांचों लिख लिए पहला क्या है आपको होगा सहीवी कल मदपदेश, दूसरा का मिजोरम, तीसरा का जर्मनी, चौथा का कानून का पांचमा होगा परिवहन अब चलते हैं दूसरे प्रस्ट पर आपको दिये गए रिक्तिस्थान देखिए रिक्तिस्थान में पहला भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी जील कौन है तो आपको चिलका करना है दूसरा देखिए नर्मदा नदी का उद्गमिस्थाल कौन सोगा अमर कंटक कहलाएगा ठीक है तीसरा है बेस्व में सरवादिक वर्षावाला इस्थान मौशिम पूर आपको करना है चोथा है गौरों ने किसका सासन अपने हाथों में लिया गया था तो दच्छिन आफरीका का पांचों में देखिए भारत में संसद के सदन होते कितने तो भारत में दो होते हैं सदन होते हैं एक उस सदन होता है ठीक है चले अब आपका प्रसंद कमांग तीसरे पर आईए जो आपका एक वाक या उत्तर देना का फ sek किया तो तुसे प्राइदीप कहते हैं दूसरा किक भारत की गंगा के नाम का सभी लोग जानते महा महीं, डांक्टर रामनात कोबिंद, सभी लोग लिखेंगे, महा महीं, डांक्टर रामनात कोबिंद, हमारे भारत देश के वरतमान राश्पती हैं, पांचनों में लिखे भारत के निर्धनता रेखा आकलन का सर्वेचन किस संग्ठन द्वारा किया जाता है तो आप देखे नार्मल पे NSSO भी लिख सकते हैं ये इसका पूरा नाम भी लिख सकते हैं राश्टी प्रतिदर्स सर्वेचन संग्ठन एक बार रिपीट करूँगा क्या है एन डवल एसो या लिख सकते हैं राश्टी प्रतिदर्स सर्वेचन संग्ठन आईए देखते हैं चौथे प्रस्ण पर चौथा आपका प्रस्ण दिया हुआ है सत्त सत्त पे चलेंगे पहला प्रस्ण देखे तीसरा है रंग भेद नसली भेद भाव पर आधायत ब्युस्था का नाम बिल्कुल सही है सत्त हो जाएगा बिहार और उडीसा भारत के दो सरवाधी के निर्धन राज हैं बिल्कुल सही बात है आपका चौथा भी सत्त है और रोजगार गरंटी अदियम कारकंव वहस दोजार चार में सुरू किया गया यह आपका असत्त दिया गया है तो देखे सत्त में एक से लेके चार तक सत्त है और पांचमा आपका असत्त है तो अबजेक्टु में आपने अभी तक 20 के 20 आपके कनफर्म है अब देखे पांचमा पांचमा आपको सही जोड़ी का मिलाना है तो सही जोड़ी का मिलाब करिए पहला क्या होगा मानसून मानसून में आपको क्या लिखना है अरभी सब्द लिखना है मानसून कैसा सब्द है अरभी सब्द आएगा नांगफनी में क्या लिखेंगे कटीले वन का कहलाएगा तीसरा है लिखिए वर्साय की संदी वर्साय की संद कब हुई थी उननीस सो उननीस में हुई थी चौथा लिखे समिधान की प्रारूप समित के अध़च कौन है तो डाक्टर भीमराव अमेडकर जी है भारत के मुख नयाधीस की नियुक्ति कौन करता है तो राष्ट पती के द्वारा होता है तो यह आपके पांच हुए पचीस में पचीस नंबर आपके क्लियर हुए अब यह चट्वा प्रस देखते हैं चट्वा प्रस में देखते हैं क्या लिखा गया है चट्वा प्रस देखिए जो प्रस लिखा गया अथवा का देखिए प्रवाल से आप क्या समझते हैं तो प्रवाल कम समय तक जीवित रहने वाले सूच प्राणी है जो समुद के समों में घुकर सूंदभी सब्सक्राइब सब्सक्राइब धीक लिए प्राइब अब देखे सातम्हा में पूचाँ गया प्रसन कि फ्रांसीसी समाज किन वर्गों में बाटा हुआ था तो लिखना है उत्तर पुसिका में फ्रांसीसी समाज को तीन वर्गों में बाटा गया था पहला है प्रथम एस्टेट दूसरा है दोती एस्टेट और तीसरा है तरती एस्टेट तो प्रतम दती तती स्टेट करके आपको लिख लेना है तो फ्रांसीसी समाज को तीन वर्णों में बाटा गया है अब देखिए आठवा दो नंबर का प्रिशन है आपका प्रिशन कमांग आठ देखिए क्या पूंचा जा रहा है मित्र राष्टों में सामिल देशों के नाम है यहाँ पर मिस्र होना चाहिए ठीक है मिस्र है राष्टों में सामिल देशों का नाम तो लिखना फ्रांस बेटन सोवियत शंग और अमेरिका सोवियत संग लिखना है और अमेरिका हो जाएगा आप देखिए प्रश्क्रमांक 9 का यहाँ पे देखिए क्या लिखा उत्तर आपको लिखना है प्रश्क्रमांक 9 प्रतिनिधिक लोकतंत क्या है तो एक हेडिंग डालना है उत्तर पुष्का में प्रतिनिधिक लोकतंत फिर इसमें लिखना है यह लोकतंत का सबसे आम रूप है जिसमें सभी लोग सासन नहीं करते हैं बलकि लोगों के द्वारा चुन्यू ही प्रतिनिधी ही सासन चलाते हैं लिख लिए आपने एक बार रिपेट करूँगा यह लोग तंद का सबसे आमरूप है जिसमें सभी लोग सासन नहीं करते हैं बलकि लोगों द्वारा चुनु ये प्रतनिदी ही सासन चलाते हैं अंगला प्रसंदे के प्रश्क्रमांग 10 का अथवा देखिए भारती समिधान कब लागू हुआ है और उसमें कितने अनुच्छे थे इसका उत्तर देखिए भारती समिधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ और उसमें 465 अनुच्छे थे प्रश्क्रमांग गेरा देखिए प्रश्क्रमांग गेरा का अथवा आपका क्या लिया है मानक समय से आप क्या समझते हैं उत्तप उसका में क्रमांग डालिए और लिखिए प्रश्क्रमांग गेरा कत्वा का उत्तर इमानक समय से क्या समझते हैं भारत का देखिए बिस्तार 68 डिगरी 7 पूर से 97 डिगरी 25 पूर्वी देखिए बिस्तार के मध लगभग 30 डिगरी स्थित है इतना अधिक देखिए बिस्तार भारत के पूर्वी और पश्मी भाग में दो घंटे का समयांतर उत्पन करता है संपूर्ण भारत के लिए एक समय जोन निर्धारित करने के लिए भारत के मद दिसांतर रेखा 82 degree 30 पूर्वी दिसांतर क्या लिखना 82 degree 30 पूर्वी दिसांतर रेखा को भारत का मानक यामनोत्तर निर्धारित किया गया है आप लोग वीडियो पहुच कर भी आप पूरा लिख सकते हैं एक-एक सब्द देखकर अब हम चलेंगे अंगलिय प्रिश्ण पर प्रिश्ण कमांग 12 का उत्तर देखना है अथवा में तमिन नाड़ में सीत रुत्मे वर्सा क्यों होती है तो सीत रुत्मे उत्तर पश्मी भारती छेत में कम ताप के कारण अधिक वायुदाप के केंद बनने से हवाएं दच्छिन पूर्वी की और चलती हैं जब ये बंगाल की खाड़ी के उपर से चलती हैं तो जो नदी के धारक और तमिन नाड़ू में सीत काल में वर्सा होती है तभी क्या होता है तमिन नाड़ू में सीत काल में वर्सा होती है तो बीड़ो पहुचकर आप लोग इसका भी उत्तर आसानी से लिख सकते हैं क्योंकि प्रश्म थोड़ा उत्तर बढ़े हैं योंकि आपके तीन-ती नमबर के हैं और प्रश्म मांग 13 का उत्तर जो है अत्व में से एक कथा थी 18 सदी में फ्रांस में दास्प्रथा मुक्त हे तू नेस्नल असेम्बिली जो हुई National Assembly जो होती है उसमें बहस हुई परंतु दास ब्यापार पर निर्भर ब्यापारियों की बिरोधी के भहे में National Assembly में कोई कानून पारित नहीं किया गया 1794 इसमी में Convasion ने फ्रांसी सी उपनिवेसों में सभी दासों की मुक्ति का कानून पारित कर दिया है परंतु यह कानून ज्यादा दिन लागू नहीं रह पाया दस वस पस्चात नेपोलियन ने दास प्रथा पुने शुरू कर दे गई थी इतना आपको लिख लेना है वीडियो पहुच कर लिजिए आप लोग असानी से लिख सकते हैं अब देखिए प्रिश्ण मांग 14 चौदा देखिए चौदा प्रिश्ण क्या है कुलक सब्द को परिभासित करना है तो कुलक रूस में संपन किसानों को कुलक बड़ा कहा जाता है कुलक कहा जाता था एक बार रिपीट करूँगा कुलक रूस में संपन किसानों को कुलक कहा जाता था 1927-28 के आपस का रूस को सहरों में अनाज का भारी संकट पैदा हो गया था इस्टालिन का विश्वास था कि कुलक वर्ग अनाज इकठा कर रहा है और यह वर्ग गरीब किसानों का वर्ग है गरीब किसानों वर्ग का सत्तु है अतय 1928 में इस्टालिन की पार्टी की सदेसों ने कुलकों के ठीकानों पर छापे मारे इवं जबरन अनाज खरीदा जब इसके बाद भी अनाज की कमी बनी रही तो इस्टालिन ने कुलकों का सफाया करने को दे से खीतों के सामुही करन करने का फैसला किया और सरकार द्वारा नियंतित बड़े खेतों की क्या है इस्थापना हुई प्रिश्क्नमांग 15 का उत्ता लिखिये सभी दोस्ते आप लिखेंगे कच्छा नौमी के सभी बच्चे ध्यानपुरक लिखे प्रिश्क्नमांग 15 का अथवा का उत्ता लिखना है वन और वन जीवों की सुरच्चा के लिए सरकार ने क्या कदम उठाए तो सरकार ने वन और वन प्राणी सुरच्चा के लिए निमलिखित कदम उठाए पहला आपको पॉइंट डालना है आरच्छित जीवों मंडल निश्चे की स्थापना की दूसरा है पादप उद्यानों की स्थापना की तीसरा है सेर संरच्चन गैंडा संरच्चन भारती भैसा संरच्चन तथा परिस्थिश संतुलन योजना है चोथा पॉइंट डालना है 103 नेशनल पार्क एवं 535 वन प्राणी उवियारंड वन एवं चिडिया घर बनाए गये थे तो ये भी आपको लिख लेना है तो ये पार्ट वन था पार्ट टू में हम आपका 15 से लेके आँगे जो 16 से कोश्चन से लेके आपका 26 तक है हम पार्ट टू में लेकर आएंगे तो पार्ट वन को सभी अगर चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं सभी बच्चे के अच्छा नोमी के सबस्काइब कर लेंगे वीडियो लाइक करें ताकि अंगला पार्ट आएगा तो आपको असानी से मिल जाएगा तो सभी बच्चे लिखें ध्यानपूरक लिखें और 90% नहीं यहाँ पर 99% आपको मिलेगा तो फिर आपको खुशी होगे तो वीडियो लाइक और सभी बच्चों को सेयर करें ताकि सभी बच्चे असानी सुत्तर लिख सकें मिलते हैं सभी बच्चे ध्यानपूरक लिखेंगे मिलते हैं नेस्ट पार्ट पर